रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंच जाए। और जाने से पहले वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नौवीं साइंस ब्रिज कोर्स का अमली खाका पंद्रह। आइए समझें माहौल का हुस्न इंतज़ाम। हवाला दर्जा हश्तुम की दरसी किताब सबक नंबर आठ, आलूदगी। मुतवक्क़ सलाहियतें मुख्तलिफ़ वाक़यात और उनके असरात की वजूहात में ताल्लुक़ को जोड़ते हैं। दूसरा, माहौल की हिफाजत के लिए कोशिश करते हैं। आइए ज़हन नशीन करें। आलूदगी, आलाइंदे, फ़िज़ाई आलूदगी। आलूदगी। हम हमारे अतराफ़ में रूनुमा होने वाले कई वाक़यात को देखते हैं, इनसे तजुर्बा हासिल करते हैं। इनमें एक अहम वाक़या यानी आलूदगी। माहौली निज़ाम के वो नुकसानदा अमल जिससे कुदरती माहौल में ख़राबी पैदा होती है, आलूदगी कहलाती है। हमारे अतराफ़ में हर जगह आलूदगी नज़र आती है। तो कुदरत की जो खूबसूरती है, हमने आलूदगी से ख़राब करके रख दी है। इंसान सबसे ज़्यादा कुदरत में दखल अंदाज़ी करता है और आलूदगी फैलाता है और उसकी वजह से नुकसान भी सबसे ज़्यादा इंसान को ही होता है। यहाँ आप तीन शक्लें देख रहे हैं। एक जगह कारखानों से धुआं निकल रहा है, दूसरी जगह गाड़ी से धुआं निकल रहा है और तीसरी जगह कारखानों में से गंदा पानी निकल कर बहने वाले दरिया को या नदी को आलूदा कर रहा है। अब आलाइंदे किसे कहते हैं? माहौली निज़ाम के कुदरती अफ़आल में रुकावट पैदा करने वाले गैर हयाती और हयाती अज्जा, नबातात, हैवानात और इंसान पर ख़तरनाक असरात मुरत्तब करने वाले अज्जा को आलाइंदे कहते हैं। यानी जो अज्जा आलूदगी पैदा करते हैं, चाहे वो गैर हयाती हों या हयाती हों, वो आलाइंदे कहलाते हैं। अब हम पढ़ेंगे फ़िज़ाई आलूदगी के बारे में। फ़िज़ाई आलूदगी जिस हवा में जहरीली गैस, धुआं, गर्द, कचरा, ये खुर्दबीनी जानदार जैसे ख़तरनाक अज्जा शामिल हों और हवा को आलूदा करें, उसे फ़िज़ाई आलूदगी कहते हैं। फ़िज़ाई आलूदगी की वजूहात। फ़िज़ाई आलूदगी की दो वजूहातें हैं, कुदरती और इंसान की पैदा करदा। कुदरती में आता है आतिश फ़िशां का फटना। आतिश फ़िशां के फटने से ठोस गैस और माए की सूरत में अशिया ख़ारिज होती है, मसलन hydrogen sulphide, sulphur dioxide, carbon dioxide, ammonium chloride, hydrogen, बुखारात, गर्द के ज़र्रात। ये जो टेक्स्ट है वो थोड़ा धुंधला नज़र आ रहा है, पीडीएफ में ही धुंधला है। दूसरा ज़लज़ला। ज़लज़ले की वजह से ज़मीन के अंदरूनी हिस्से के जहरीले गैसें और पानी की भाप बड़े पैमाने पर हवा में शामिल हो जाती है। तीसरा तूफ़ान और गर्द गुबार। ज़मीन की गर्द, कचरा, मिट्टी और ख़ुर्दबीन जानदार हवा में शामिल होते हैं। जंगल की आग, जंगल की आग की वजह से carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide और धुआं माहौल में शामिल हो जाता है। ये सारी गैसें जहरीली हैं। खुर्दबीन जानदारों का हवा में शामिल होना, मसलन चंद बैक्टीरिया, फफूंद के बजरे हवा में शामिल होने से, तो ये सब कुदरती वजूहात हैं जिनसे हवा आलूदा हो जाती है। दूसरा, इंसान की पैदा करदा वजूहात। पहला इसमें है ईंधन का इस्तेमाल। पत्थर का कोयला, लकड़ी, एलजीपी, मिट्टी का तेल, डीजल, पेट्रोल के इस्तेमाल से carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide, sulphur dioxide, सीसे के मुरक्कबात हवा में शामिल होते हैं। और ठोस कचरा, ज़रूरी कचरा, बाग का कचरा जलाने पर भी हवा आलूदा हो जाती है। तो ये दो तरह से ईंधन जो है इस्तेमाल हो रहा है और हमारी हवा को आलूदा कर रहा है। दूसरा है सनतकारी। मुख्तलिफ़ कारखानों से बड़े पैमाने पर धुआं खारिज होता है। गंधक की राख, नाइट्रोजन ऑक्साइड, बनोले, कपास के बीज का सफ़ूफ माहौल में शामिल हो जाता है। तीसरा है जौहरी बिजली की पैदावार और जौहरी धमाके। जौहरी बिजली की यानी जो एटमी बिजली पैदा की जाती है, एटम बम जैसे बनाते हैं उसी टाइप से एटम से बिजली पैदा की जाती है और धमाके किए जाते हैं। तो इनसे भी जो है यूरेनियम, थोरियम, ग्रेफाइट, एल्युमिनियम अनासिर के इस्तेमाल से तापकार शुआओं के अखराज से हवा आलूदा हो जाती है। तो ये भी जहरीली गैसें हैं, जहरीली अशिया हैं जो हवा में मिल जाती हैं और हवा को आलूदा कर देती हैं। यहाँ दो शक्लें दी हैं। पहला आतिश फिशा का फटना। आतिश फिशा यानी इसको ज्वालामुखी भी कहते हैं। यहाँ जब वो किसी कई जगहों पे ये पाए जाते हैं और ये फटते हैं तो बहुत सारा इसमें से गर्दो गुबार और जहरीली गैसें ये सब निकलती हैं। जंगलात की आग, जंगल में गर्मियों के दिनों में अक्सर आग लग जाती है और ये आग इतनी भड़कती है और फैलती जाती है कि इससे सारा जंगल तो ख़त्म होता ही है। इसके अलावा जो इससे धुआं निकलता है, गैसें, जहरीली गैसें, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती हैं, उनसे भी जो है हवा और फ़िज़ा आलूदा हो जाती है। आइए मश्क करें। आपके अतराफ़ में पाए जाने वाली फ़िज़ाई आलूदगी की तीन मिसालें लिखिए। तो ये सवाल इस तरह दिए जाते हैं कि आप अपने आप खुद से लिखें, अपने हिसाब से लिखें, आपको कैसा महसूस हो रहा है, आपको क्या क्या दिख रहा है आपके आसपास, आप जहाँ रहते हैं वहाँ पर किस तरह की फ़िज़ाई आलूदगी हो रही है, उसकी तीन मिसालें लिखना है। दूसरा, फ़िज़ाई आलूदगी को रोकने के लिए कोई चार तदाबीर लिखिए। तब आप वो जो हो रही है आलूदगी जिसको आप देख रहे हैं उसको किस तरह से रोक सकते हैं, उसके बारे में चार तदबीर लिखने हैं। तीसरा, फ़िज़ाई आलूदगी कोई चार वजूहात लिखिए। फ़िज़ाई आलूदगी की चौथा है, ज़ील में से इंसान की पैदा करदा आलूदगी की वजूहात के अतराफ़ दायरा बनाएँ। जंगलात की आग इंसान नहीं पैदा करता, ईंधन का इस्तेमाल इस्तेमाल कर जो है इंसान करता है, इसके आसपास आपको दायरा बनाना। आतिश फिशां ये भी कुदरती है, सनतकारी ये इंसान की पैदा करता है, यहाँ आप जो है दायरा बनाइए। ज़लज़ला कुदरती है, जौहरी धमाका इंसान का पैदा किया हुआ यहाँ पर दायरा लगाइए। ज़ील की तस्वीर में फ़िज़ाई आलूदगी की वजूहात किस किस्म की हैं लिखिए। यहाँ दो शक्लें दी हुई हैं, इनके किस्म लिखनी है। पहली वाली जो गाड़ियों से धुआं निकल रहा है वो इंसान की पैदा करदा दिख रही है और दूसरी जंगल की आग जो कि कुदरती है। इसके अलावा मैं जवाबात लास्ट में वीडियो की डाल रही हूँ तो वो भी देखकर आप थोड़ा सा उससे आइडिया लीजिए और ख़ुद से लिखने की कोशिश कीजिए। अल्लाह हाफिज़।